हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम परसेंटेज से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट ट्रिक करेंगे। तो ये स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। आज हम ये जो ट्रिक करेंगे वो ट्रिक हमारी तीन कंडीशन में अप्लाई हो सकती है। तो सबसे पहले देखते हैं कौन-कौन सी कंडीशन में ये ट्रिक अप्लाई होगी। तो पहली कंडीशन हमारे पास है, ए की आय बी की आय से एक्स प्रतिशत अधिक हो तो बी की आय में ए की आय के अपेक्षा प्रतिशत कमी। तो अगर हमें क्वेश्चन इस तरीके से दिया हो तो उसमें हमारा जो फॉर्मूला लगेगा, ट्रिक लगेगी, वो क्या होगी, एक्स। एक्स क्या था, यहाँ पर क्वेश्चन में बोला है कि ए की आय बी की आय से एक्स प्रतिशत अधिक है, जितने प्रतिशत भी अधिक है, ठीक है। अगर 10 होता तो यहाँ पर हम एक्स की वैल्यू 10 रख देते ऊपर और नीचे 100 में 10 जोड़ देते और गुना कर देते 100 से, तो हमारा ये वाला फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है। और दूसरा केस हो सकता है, सेकंड केस देखते हैं। सेकंड केस है किसी वस्तु के मूल्य में एक्स प्रतिशत की वृद्धि होने पर उसके उपयोग में प्रतिशत कमी जिससे खर्च अपरिवर्तित रहे। तो अगर हमें ये केस दे रखा हो तो भी हमारे पास सेम ट्रिक रहेगी, ठीक है। जितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है वो x ऊपर आ जाएगा और अपॉन में 100 प्लस एक्स कर देंगे इंटू हंड्रेड कर देंगे, ठीक है। पहला और दूसरा केस हो गया है। अब तीसरा केस देखते हैं। तीसरे केस में भी सेम ट्रिक अप्लाई होगी। केस क्या है, किसी आयत की लंबाई में x प्रतिशत की वृद्धि होने पर उसके चौड़ाई में प्रतिशत कमी जिससे क्षेत्रफल अपरिवर्तित रहे। तो इस केस में भी हमारा सेम यही ट्रिक अप्लाई होगी। तो अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन हमारे पास है, यदि ए का वेतन बी के वेतन से 50 प्रतिशत अधिक है तो बी का वेतन ए के वेतन से कितने प्रतिशत कम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर x जो है वो हमारे पास 50 हो गया है, ठीक है। तो जो ट्रिक थी वो क्या थी, x by hundred plus x into hundred. तो x तो 50 हो गया, तो 50 बटे 100 और 50 हमारा 150 हो जाएगा गुना 100 हो गया। तो इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, 5 से काटा 1 और 3, ठीक है। तो यह है हमारा 100 बटे 3, ठीक है। इसको मिक्स में कन्वर्ट करेंगे तो आएगा thirty three one by three percent, ठीक है। तो बी का वेतन ए के वेतन से कितने प्रतिशत कम है, तैंतीस वन बाय थ्री परसेंट, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, चीनी का मूल्य 25 प्रतिशत बढ़ जाता है, ज्ञात करें कि कोई गृहिणी चीनी का प्रयोग कितना प्रतिशत कम कर दे कि उसका चीनी का मासिक बिल ना बढ़े, ठीक है। तो अब चीनी का मूल्य कितना प्रतिशत बढ़ा है, 25 प्रतिशत, तो x यहाँ पर हो गया 25, तो सेम ट्रिक यहाँ पर अप्लाई होगी, ठीक है। x by hundred plus x into hundred, तो 25 बटे में 125 हो गया गुना 100, तो 25 एकम 25, ये 5 हो गया, इसको काटा ये 20 हो गया। तो 20% की उसे कमी करनी पड़ेगी जिससे मासिक बिल ना बढ़े। तो ये इसका सॉल्यूशन होगा। अगला है हमारा, किसी आयताकार खेत की लंबाई 60% बढ़ा दी जाती है, इसकी चौड़ाई कितने प्रतिशत कम कर दी जाए कि क्षेत्रफल में कोई अंतर ना हो। तो यहाँ पर x हमारा 60 है, तो सेम ट्रिक अप्लाई करेंगे, तो 60 बटे सौ जमा साठ इंटू हंड्रेड, तो अगर sixty by one sixty into hundred हो गया, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, ठीक है। तो उसको करा तीन और ये आठ, चार दूनी आठ और ये पच्चीस, पच्चीस दिया हो जाएगा पिचहत्तर बटे दो, तो ये आएगा three seven point five percent. तो इस ट्रिक की मदद से हम इस टाइप के क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.